यह से बनाते हैं यह चास्टनी यह है चावल का आटा इसमें पढ़ाती गुर्ण नमक अगया है यह चास्टनी के से वह बल के तयार हो गया है यह देखो गाइस कैसे के गाइस हेलो गूड मौनिंग गाउ की लोग ज़्यादा शटक बोलते हैं तो शटक की हर्दिक सुमन कामना है मेरी तरफ से आप सब लोगों को तो हम लोग जा रहे हैं आज चाओल के पिंडिया बनाने क्योंकि हम लोग काज उपवास है न तो इसलिए चाओल के पिंडिया उसे बनाने के एक बद खाये नहीं लेकिन बाद में खायेंगे और आप लोग चैनल पर नहीं हो तो चैनल को सब्सक्राइब और वीडियो के एक लैक ज़रूर कर देना इसलिए हम लोग ऊपर आए हैं ऊपर चूला जलाएंगे अभी साइद हमारी अम्मा जला रही है घर पर काम लगा हुआ ये देखो गाइस भाईया भी लगे काम में और ये अम्मा हमारी चूला लगा रही है आप लोगों को दिखाते हम ये देखो गाइस हमाई हम चूरा जला रहे हैं और यह समान भी आ गया है यह क्या है यह पीसा हुआ चावल है यह देख लो यह ना वह क्या जात अगर जिसको पता हो वह कमट में बताना जात जात में पीसा हुआ है मिकसी में हम लोगें नहीं पीसा यह गाइस कटा हुआ गरी है ऊदर मुंधफली है यह देखो गया यह दिख लो कि घ्ल रह और जलाव हम लोग गुड का जलाव बनाएंगे ना यह बंद है अच्छ तक यह गुड है यह दिखलो है यह देशी घी है आप लोग पे और यहां ग चल रही है और इसमें घी डल चुका है इसको पिगलने देते हैं हम लोग जब तक यह पिगलेगा गाइस ठंडी भी बहुत ज्यादा यह देख लो धूब को कहीं नामों निशान नहीं है यह देखो हम लोग उपर है घर में नहीं जला सकते ना चुला देशी घी और इधर यह आटा रखा हुआ इसको इसी में भूण जाइस घी हमारा पूरी तरह से पिगल चुका है अब इसमें हम डालेंगे इस चावल के आटे को यह देख लो चावल का आटा इसमें पढ़ रहा है अब इसको अच्छे से भूण लेंगे ब्राउन ब्राउन साम लोग को नहाना भी है अभी साम को ठंड इतनी जादा है हिम्मत नहीं पढ़ रही लेकिन नहाना पड़ेगा क्योंकि ब्रत है साम को पूजा भी है वापरे क्या होगा कुलफी जमेगी तो गाईज ये थोड़ा थोड़ा ब्राउन होने लगा है और सूझ देटा भी प्रकट हो चुके हैं ये देख लो अभी थोड़ा थोड़ा धूपा गई है काफी टाइम हो गया है जलते जलते पकाते पकाते और वो उसको अम्मा उसको देख ले अरे बच्ची सम्नास करे दाओ तो भाबा अब हम का करी तुम्हेरे तो नाती आए इधर आजाओ दत्विन चबाना पड़ेगा बड़िया बड़िया लखडी वाली तो कि ब्रत है ना तीनों लोग यह भाबी अम्मा हम तीनों लोग ब्रत हैं अभी क्या करेंगे हम लोग साम तक तो लगता है खतम हो जाएगी काहनी हम लोग की ब्रत ब्रत बगवान बहुत तेज भूख और वह गरी है अभी तिल नहीं भूझे हो ना वाइस अम्मा ने डाल दिया हम वीडियो अन करने से पहले ही तो यह देख लो थोड़ा बाचावल भी ब्राउन हो गया बाकी एक बार का यह है अब यह सब एक ही में मिक्स हो जाएगा अभी तिल वह करेंगे भूनेंगी इसम तिल का स्वाद बहुत अच्छा आता है गया अभाव अभी पट पट करेगी यह देखो गाईस इदर कभी कितना अच्छा लग रहे है न यह देख लोगाईस कुकिंग की साथ साथ आप लोग भी देख सेबते हुए यह देखो यह हमारा गाउंवी गाईस इदर यह देख और हम लोग यहां ऊपर छट पे लगे हुए हैं यह देखो गाइज अब इसको तिल थोड़ा भूंजेंगे उसी में डालने को अच्छे से पूंज लेंगे हम लोग जे देख लो गाइज अच्छे से हिलाला के अलग-अलग हो गया हमारा तिल अब इसको अच्छे से पका लि आपना है जितना कि हमारा आठा हो गाईज में पानी ज्यादार रखना चाहिए लड़ू आधा है यह अधिक लड़ू खाओगे अंजीका तुमको भी खाना है क्या खाओगी लड़ू बजगया निइस में डाल देता है जासनी के लिए इसमें यह देखो गूड डाल रही ह हमारी अम्मा जी कहते हैं यह सब दादी अम्मा के हाथ का बना हुआ कुछ जादे ही स्वादा आता है इसलिए हमारे अम्मा के हाथ के बने हुए लड़ू कौन-कौन खाएगा थरकी जैसा बन जाता है लेकिन खाने में बहुत अच्छा लगता है तो गाईज हमारे भावी प्रेक आ गई है यह भावी भी आई है तो देखो गाईज अपना मुधाकरी के नहीं है पगली बिंदी भी नहीं लेगाई है यह मेरे बाबु विदे को पागल बने सुबह से घूम रहा है भी इसको कुछ भी नहीं हुआ भी इसका तो गाईज हम नहां के आ चुके हैं तयार हो गया है अब इसको हम लग बनाएंगे इसमें डाल डालके उसका लड्डू बनाएंगे तो तो गाईज अभी देखो पिंडिया बनना सुरू हो गया है यह वह देखो चास्नी को जाल डाल रहे हैं इसमें आटे में यह देखो गाईज चास्नी वहां चास्नी पाटर यह जो जो मैश कर लेते हैं मिक्स कर लेते हैं जाइज यह देखो Iतनी सारी पंडिया अम्मा ने बना दी है अब लुग देख सकते हो यह देखो इंखर ओके तो गाइस देख लो आप सबी लो यह अरी अम्मा के हाथ का च्छा रंता है इसलिए हम लोग नहीं बनाया है थोड़ी सी हैल्प इदर उदर हो गई है बाती कुछ नहीं हम लोग नहीं बनाया है इस इंडिया बन के रेडी हो गया है यह में अभी इतना बाकी है बाके का हो चुका है और उसको देखो अन्मी तेलों के नहानी है वे अ प्हया है